So hey guys, as you know, East versus West fourteen event is over and the main exciting match Devon Larratt versus Chance Shaw is also happened. So आज की वीडियो में हम ये बात करने वाले हैं कि ऐसा कौन सा बड़ा अनाउंसमेंट devon larratt ने अपने मैच में किया है जो कि आप लोग को सुन के हैरानी हो जाएगी। और साथ ही साथ John brzenk, Todd Hutchings, Jerry cadorette और michael todd, इन चारों प्लेयर्स ने भी अपने मैच में बहुत ही तगड़ा जो है परफॉर्मेंस शो किया था और चारों ने एंड में जो है मैच के बाद क्या अनाउंसमेंट दिया, आप मेक श्योर सुनिएगा, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है आपको ये अनाउंसमेंट सुनकर और बहुत ही इंटरेस्टिंग है ये वीडियो, सो एंड तक देखिएगा। So hey guys, welcome back to K S F academy. अगर आप एक armwrestling fan हैं सो मेक श्योर आप ये चैनल सब्सक्राइब करके रखें, क्यों because हम armwrestling से जुड़ी सारी की सारी वीडियोस जैसे कि वर्कआउट्स के व्लॉग्स, न्यूज़ अपडेट सब कुछ आपको इसी चैनल पे देते हैं। सो मेक श्योर आप हमें सब्सक्राइब कर लें। सो डायरेक्टली जंप करते हैं हमारे वीडियो की तरफ। सो यहाँ पे devon larratt का जैसे ही मैच खत्म होता है वैसे स्कोर रहा डेवन का थ्री और chance shaw का वन। सो यहाँ पे devon larratt इजीली विक्ट्री ले लिए थे और उसके बाद जब मैच खत्म होता है कोच ने उनसे काफ़ी सवाल पूछते हैं, उसमें से मेन जो जवाब था उनका कि वो अब एक सौ पाँच केजी कैटेगरी में आ रहे हैं और यहाँ पे वो बोल रहे थे कि सब लोग मुझे बहुत ही ओल्ड, वीक और बुढ़ा समझ रहे थे, बट अभी मैं एक सौ पाँच केजी कैटेगरी का टाइटल हासिल करने आ रहा हूँ। और साथ ही साथ उन्होंने ट्रेविस के लिए भी कुछ जो है स्टेटमेंट दिया, because Travis बेजेंट उनको बहुत मॉक कर रहे थे कि तुम नहीं जीत सकते, chance shaw से बहुत स्ट्रांग है, तुम वीक हो गए, बट वहाँ पे बैकफायर होके वो ट्रेविस बेजेंट को बहुत कुछ बोल देते हैं। और मेन यहाँ पे जो हाईलाइट ये है कि अभी नवंबर दो को जो है उनका एक सौ पाँच केजी कैटेगरी का मैच रहेगा और यहाँ पे वो फुल ऑन ट्रेनिंग प्रैक्टिस सब कुछ करने वाला है जैसे कि उन्होंने बताया है। सो नेक्स्ट सुपर मैच भी devon larratt का देखने के लिए बहुत मजा आएगा। और एक पोस्ट मैच इंटरव्यू का भी वीडियो लाया था ईस्ट वर्सेस वेस्ट के चैनल पे, जहां पे डेवन ने ये इन्फॉर्म किया था कि ये मैच बहुत ही सरप्राइजिंग, बहुत ही जल्दी जल्दी में रख दिया गया था और इसके लिए वो chance shaw को भी अप्रिशिएट किए, because यहाँ पे devon larratt को भी छः दिन के नोटिस पे मैच एक्सेप्ट करना था और chance shaw भी जो है उनके भी बहुत सारे काम थे, बट उन्होंने भी मैच एक्सेप्ट किया और फटाफट से दोनों टेबल पे आए और मैच खत्म किया। सो, ये चीज उन्होंने बोला है। और जो एक सौ पाँच केजी कैटेगरी का मैच होने वाला है डेवन का, वो किसके साथ होने वाला है, सो वीडियो एंड तक देखिएगा, आपको मालूम पड़ेगा। सो, यहाँ पे हमारा जो दूसरा अपडेट रहेगा वो john brzenk का रहेगा। सो, यहाँ पे john brzenk भी बहुत अच्छी तरीके से जीते leonidas से थ्री जीरो के स्कोर से और उसके बाद मैच खत्म हो जाता है। फिर जब कोच ने सब पूछते हैं उनसे तो सबको thank you बोलते हैं। उसके बाद वो ये इन्फॉर्म करते हैं कि उनका थोड़ा सा जो है आ, कुछ मसल खींच गया है। सो उन्होंने बोला कि मुझे कपल ऑफ मंथ्स का रेस्ट लगेगा। सो, ये था john brzenk का कहना। उसके बाद Todd Hutchings. So Todd Hutchings पे आते हैं। मुझे लगा नहीं था लिटरली कि Todd hutchings इतने इजीली प्रुदनिक को हरा देंगे और यहाँ पे उन्होंने बहुत क्लियरली थ्री जीरो से प्रुदनी को हराया। उसके बाद कोच रे ने उनसे ये पूछा कि क्या तुम वापस से पचानवे केजी कैटेगरी में कट डाउन होके वापस से खेलने वाले हो या यही वेट कैटेगरी चालू रखोगे। सो Todd hutchings ने ये बोला कि ये साल जो है वो एक सौ पाँच केजी कैटेगरी में ही खेलेंगे और उन्होंने devon larratt को ललकारा है। और क्लियरली उनके मुंह पे मॉक उन्होंने ये किया कि मैं chance shaw से तो आज तक एक मैच भी नहीं हारा हूँ, बट तुम एक मैच हार चुके हो जो फर्स्ट राउंड डेवन हारे थे। सो यहाँ पे टॉड जिला ने जो है devon larratt को ललकारा है एक सौ पाँच केजी कैटेगरी के मैच के लिए। देखते हैं अभी Todd hutchings के साथ उनका मैच होता है कि ओलेग पेट्रेंको के साथ, क्योंकि दोनों ने उनको एक सौ पाँच केजी कैटेगरी के लिए ललकारा है। और बाद में जो है हम Jerry cadorette, सो यहाँ पे Jerry cadorette का मैच बहुत ही अमेजिंग था और वहाँ पे जो है एलेक्स कुर्देचा को बहुत फ्लॉप प्रेस करके इजीली वो जीत गए। और एंड में जब कोच ने उनसे पूछते हैं कि हाँ आपने बहुत अच्छा जो है अपना परफॉर्मेंस शो किया है, सो अब क्या हमें क्या वो आ, सुपर मैच देखने मिलेगा? वो सुपर मैच से मतलब है क्या लेवान के साथ आपको सुपर मैच देखने मिलेगा? सो यहाँ पे Jerry cadorette ने बोला ओ यस फकिंग यस, मैं लेवान को चैलेंज करता हूँ। सो यहाँ पे उन्होंने डायरेक्टली लेवान को चैलेंज कर दिया है और देखते हैं कि इनका और लेवान का मैच होता है कि नहीं। अभी Jerry cadorette तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग लग रहे हैं, बट क्या वो लेवान के लेवल पे स्ट्रॉन्ग हुए हैं कि नहीं, वो हमें देखना पड़ेगा। और एंड में जो है माइकल टॉड, माइकल टॉड ने कमिल जबलॉन्स्की को इतने प्यारे तरीके से हराया है थ्री जीरो से। कमिल जबलॉन्स्की पूरा प्रेस वगैरह सब दे रहे थे, बट फिर भी माइकल टॉड अपने प्रॉपर किंग्स रूम में आराम कर रहे थे और बाद में जो है वो पूरा मैच जीत जाते हैं। और यहाँ पे बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गए थे माइकल टॉड, तो सबसे पहले बता दूं बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गए थे, रो रहे थे। और उसके बाद वो खुश हुए और उन्होंने बोला कि ये सारे पावर्स मुझे गॉड से मिल रहा है। और कोच रे ने उनसे पूछा कि अब क्या, what is next for you? So उन्होंने बोला गेनाडी क्विकवीनिया, बस इतना बोल के वो चले गए। सो यहाँ पे हमें नवंबर दो को गेनाडी क्विकवीनिया और Monster michael todd का सुपर मैच देखने मिल सकता है, क्योंकि उन्होंने क्लियरली ये बोल दिया है कि मुझे गेनाडी के साथ खेलना है नवंबर दो के ईस्ट वर्सेस वेस्ट फिफ्टीन में। सो ऑब्वियसली यहाँ पे एंगिन कुछ ना कुछ तो मैचअप रखेंगे। सो ये थे कुछ टॉप प्लेयर्स के टॉप मैचेस और उनके post match interviews. So hope करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और जो भी इतना एंड तक देख रहा है भाई, आप सबको पता है मैं रात के साढ़े चार बजे तक लाइव कर रहा था, उसके बाद वीडियोस वगैरह डाला हूँ, सोया नहीं हूँ ठीक से, तो प्लीज़ लाइक करना बनता है, इस वीडियो को लाइक कर देना और जो भी सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर देना ज़रूर। सो मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो सो मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट बिग एपिसोड में। सो तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, बाय बाय।